चलिए भाई, तो हमने क्या किया था, हमने अभी तक आप सभी के साथ यहाँ पे पढ़ा हुआ था कि क्या होता है अभी तक का साइड परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। तो स्वागत है आप सभी का, और साइड परपेंडिकुलर बाइसेक्टर अभी हम यहाँ पे करेंगे कंप्लीट। देखेंगे क्या होता है साइड परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जो हमने पढ़ा था, उसके आगे हम यहाँ पे कंप्लीट करने वाले, ध्यान से देखिएगा हमने क्या देखा है अभी तक का साइड परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। ध्यान से देखिएगा भाई, बहुत आसान सा टॉपिक है, बहुत ईजी सा टॉपिक है साइड परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। हर बच्चे की समझ में आना चाहिए, हर बच्चा कंप्लीट इस क्वेश्चन, इस टॉपिक को बताना चाहिए कि क्या होता है ये टॉपिक और क्वेश्चन इसके कैसे कर पाएंगे। पक्का आ जाते हैं साइड परपेंडिकुलर बाइसेक्टर की बात समझते हैं। मैंने आप सभी से कहा भाई कि अगर हम यहाँ पे कोई भी ट्रायंगल बना देते हैं ए बी एंड सी, ये मैंने ध्यान से समझिएगा, साइड परपेंडिकुलर बाइसेक्टर मतलब कि क्या होता है, ये होता है भुजा, ये क्या होता है, ये होता है लंब, और ये क्या होता है समद्विभाजक, यानी कि भुजा लंब समद्विभाजक। जो भुजा लंब काट दे उसको और ऐसा लंब उस पर पड़े कि वो समद्विभाजित हो जाए, दो बराबर पार्ट में डिवाइड हो जाए। तो भैया जरा ध्यान से देखो, भुजा लंब समद्विभाजक मतलब कैसा, हम जरा देखते हैं यहाँ पे। तो ये मगर मैं इस पे लंब डालता हूं तो क्या इस पे सही लंब पड़ रहा है? बिल्कुल। और ये ऐसा लंब डाला कि ये दो भाग में डिवाइड भी हो गया, ये बराबर इसके, यहां से मैंने लंब डाला और ये ऐसा लंब डाला कि ये दो पार्ट में डिवाइड हो गया, इसके इसके बराबर हो गया, और यहां से लंब डाला और ये ऐसा लंब डाला कि ये दो पार्ट में डिवाइड हो गया। तो ये जो पॉइंट होता है ये एक्चुअल में कराता आपका क्या कहलाता है, सरकम सेंटर। मैंने आपको ये कल ही बता दिया था। अच्छा, अगर ये सरकम सेंटर है तो ये भैया ये बात मैंने कही थी कि सरकम सेंटर है, यानी इसको लेके हम एक बाहर क्या बना सकते हैं, सर्किल बना सकते हैं, अगर ये सरकम सेंटर है तो। और अगर हम बाहर सर्किल बना सकते हैं तो इस सर्कल जो सर्किल बनेगा इसका कुछ ना कुछ रेडियस भी होगा, और ये रेडियस को हमने कैपिटल आर कह दिया। तो जो कैपिटल आर होता है वो क्या होता है, A B C upon four delta for any triangle. किसी भी ट्रायंगल की बात करोगे तो जो कैपिटल आर होता है वो क्या होता है, A B C upon four delta होता है। अच्छा, ये डेल्टा क्या होता है, ये डेल्टा होता है एरिया ऑफ that triangle. जो ट्रायंगल आपको दे रखा है उसका एरिया, ठीक, जो ट्रायंगल दे रखा है उसका क्या हो जाएगा, ये एरिया हो जाएगा। इतनी बात आपको समझ में आनी चाहिए, इतना सिंपल सा है, ये चीज़ें आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर होनी चाहिए। सरकम सर्किल की बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक। चलो भाई, इतनी बात तो सभी को चलो समझ में आ गई, ये बात सभी को लगभग लगभग मुझे लगा क्लियर हो गया कि सरकम सर्किल क्या होता है, कैसे कर पाते हैं। अब सरकम सर्किल, हम सरकम सर्किल को थोड़ा एक्सप्लोर करते हैं गाइस, ध्यान से सुनिएगा क्या है सरकम सर्किल, इसको थोड़ा एक्सप्लोर कैसे करेंगे, ठीक। आओ, मैंने कहा हमारे पास एक ट्रायंगल यहां पे बन रखा है, जो कि ट्रायंगल दे रखा है ए बी एंड सी, ये ट्रायंगल दे रखा है। इस पे मैंने सरकम सर्किल बनाया, मतलब इसके चारों साइड मैंने क्या बना दिया, एक वृत्त बना दिया। आपने कहा चलो सर जी बिल्कुल सही बात है, आपने इसके चारों साइड क्या कर दिया, एक वृत्त बना दिया।
और हमने ये कहा कि भैया ये जो पॉइंट है ये इसका सरकम सरकम सेंटर है, मतलब कि इसका बही केंद्र है। ये जो पॉइंट है बीच वाला ये इसका बही केंद्र है। तो मुझे एक चीज ये बताओ, अगर यहाँ पे एंगल बनता है 60, आप कहोगे सर जी तुरंत कि यहाँ एंगल क्या बन जाएगा, 120 बन जाएगा। क्यों? क्योंकि ये सर्किल का भी रूल है। अगर किसी भी सर्किल के अंदर हम क्या करें, एक ही देखा जाए तो सेगमेंट से बना परिधि पर कोण और बना केंद्र पर कोण का जो होता है वो केंद्र वाला दो गुना होता है, केंद्र वाला डबल कोण होता है। तो ये बात समझ में आ गया है कि एंगल अगर हम यहाँ पे अगर देखा जाए तो अगर मैं इसको ओ लिख देता हूं तो एंगल BOC जो होगा वो डबल होगा किसके, एंगल BAC के। ये सबसे पहली और सबसे बड़ी प्रॉपर्टीज आप सभी को पता होना चाहिए गाइज। क्या इतनी बात सभी को बिल्कुल क्लियर समझ में आ रही है? किसी भी अगर हम बात करेंगे सरकम सेंटर के लिए तो ये सबसे बड़ी और सबसे पहली प्रॉपर्टी जो आपको समझ में जरूर आनी चाहिए। क्लियर है गाइज? इतनी बात चलो सबको अच्छे से समझ में आ गई, इतनी बात बिल्कुल क्लियर हो गई है। अब हम आते हैं राइट एंगल ट्रायंगल के ऊपर। बहुत अच्छा टॉपिक है, अब समझना कि राइट एंगल ट्रायंगल में क्या होता है। Right angle triangle, right angle triangle मतलब होता है समकोण त्रिभुज। आओ हम समकोण त्रिभुज क्यों टॉपिक पढ़ रहे हैं? क्योंकि जो हमने अभी पढ़ा है ना, इन सेंटर पढ़ा है, चाहे हमने यहाँ पे सरकम सेंटर पढ़ा है, ये समकोण त्रिभुज में थोड़े अलग तरीके से होते हैं। कैसे अलग तरीके से होते हैं ध्यान से समझिएगा। फॉर्मूला सेम होता है। अगर मैंने किसी भी सिंपल एक सर्किल की बात, सिंपल एक ट्रायंगल की बात करी, मैंने कहा इसके अंदर एक सर्किल आपने बना दिया और इस स्मॉल सर्किल का रेडियस कितना आएगा, आप कहोगे सर जी डेल्टा अपान ऐसा आएगा, क्योंकि आपको ये पहले से बात पता है। मैंने कहा भाई अगर इसके मैंने एक बाहर सर्किल बना दिया और इस बाहर वाले सर्किल का आप सभी बताओ जल्दी से रेडियस कितना आएगा, तो आप कहोगे sir ji A B C upon four delta आएगा। मैंने कहा चलो भाई बिल्कुल बात ये सही है, आप डेल्टा अपान एस भी जान जाओगे और आप एबीसी अपान फोर डेल्टा भी जान जाओगे। और ये हर तरह के ट्रायंगल के लिए काम करता है। वो ट्रायंगल चाहे समकोण हो, वो ट्रायंगल चाहे न्यून कोण हो और वो ट्रायंगल चाहे अधिक कोण हो, किसी भी तरीके का ट्रायंगल हो, यह हर तरह के ट्रायंगल के लिए काम करेगा। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है वो ये होती है कि अगर यही चीज़ राइट एंगल ट्रायंगल हो जाता है तो चीज़ें थोड़ी सी आसान हो जाती हैं। कैसे हो जाएंगी मैं अभी आपको बहुत आसानी से समझाऊंगा, बहुत ईजी तरीके से अभी आप समझते हो कि कैसे आसान हो जाएंगे। ठीक है, चलो भाई समझते हैं बहुत आसानी से, बहुत ईजी तरीके से। मैंने मान लो एक समकोण त्रिभुज के अंदर जिसकी साइड ए बी और हाइपोटेन्यूज सी दे रखा था, ये मैंने कैपिटल ए माना, ये कैपिटल बी माना, ये कैपिटल सी माना। ठीक, अब मैंने क्या किया, इसके अंदर एक सर्किल बना दिया। क्या किया, इसके अंदर एक सर्किल बना दिया। अब ध्यान से देखना, ये सर्किल जो होगा, अगर मैं बात करूंगा इस सर्किल का रेडियस के बारे में, तो वैसे किसी भी ट्रायंगल के अंदर अगर सर्किल बनता है तो उसका रेडियस क्या होता है, डेल्टा अपान एस होता है, सिंपल सी बात है। लेकिन अगर मैं बात करूंगा किसी भी समकोण, यहां भी डेल्टा अपान एस ही होगा, यहां भी डेल्टा अपान एस ही होगा, लेकिन एक और होता है जो होता है A plus B minus C by two. ये थोड़ा और इजी कर देता है, क्योंकि डेल्टा में क्या होगा, पहले तो उसका एरिया निकालो, है ना, फिर काम करो। मान लो एरिया नहीं निकाल पा रहे हो, कोई भी दिक्कत है, ऐसा लगा लो, डायरेक्ट हो जाएगा।
समझ में आया? ये सिर्फ राइट एंगल ट्रायंगल के लिए होगा, बाकी डेल्टा अपान एस तो हर जगह फॉलो करेगा, चाहे कुछ भी हो फॉलो करेगा ही करेगा, चाहे कुछ भी हो जाए, लेकिन ये A plus B plus C by two हो जाएगा, सिंपल सी बात है। अच्छा अगले पे आते हैं। अगर मान लो हमने इस पे एक सरकम सर्किल बना दिया, एक बहिर्वृत्त बना दिया, एक परिवृत्त बना दिया, तो सरकम सर्किल का जो हमारे पास समझ में आना कि जो हमारे पास रेडियस होता है इसका सेंटर होगा यहाँ पे, और ये जो सेंटर होगा रेडियस इसका आर ये होगा, और ये जो रेडियस होता है वो हाइपोटेनस जो भी है उसी का आधा हो जाता है। और वैसे क्या होता है, वैसे होता है ये A B C upon four delta, ये यहां भी लागू होगा, कोई ऐसा बात नहीं कि यहां लागू नहीं होगा, यहां भी लागू होगा, ये यहां भी लागू होगा, लेकिन ये थोड़ा ज्यादा इजी हो जाता है अगर हम राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में बात करते हैं। और यही पेपर में क्वेश्चन यहीं से डायरेक्टली आप सभी को उठ के चले आते हैं, और इन्हीं चीज को समझना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। समझ में आ गया? ये इंपॉर्टेंट बात थी, सभी लोग जल्दी से नोट कर लीजिए। फिर अगले कॉन्सेप्ट बढ़ते हैं जो कि है आर्थो सेंटर। और जितना बच्चा देख रहा सबके सब लाइक भैया जरूर कर दो, अगर लाइक नहीं करोगे तो मजा नहीं आएगा, है ना? पक्का? चलो नोट करो, लाइक करो, फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक है, बहुत अच्छा, बहुत तगड़ा। आते हैं अब अगला कॉन्सेप्ट समझते हैं कि यार ये आर्थो सेंटर क्या होता है, है ना? क्या आर्थो सेंटर? आर्थो सेंटर मतलब क्या होता है? लंब केंद्र। ये लंब केंद्र क्या होता है हमने सब पढ़ लिया। हमने क्या पढ़ लिया? इन सेंटर भी पढ़ लिया, हमने क्या पढ़ लिया? सरकम सेंटर भी पढ़ लिया, हमने सेंट्रॉइड भी पढ़ लिया, मीडियन भी पढ़ लिया, सब कुछ पढ़ लिया। अब आते हैं लास्ट कॉन्सेप्ट पे जो कि आर्थो सेंटर है। कुछ है नहीं, लंब केंद्र। क्या नाम आ रहा है इसका? लंब केंद्र इसका नाम आ रहा है। तो वही चीज है ए बी और सी। लंब केंद्र कह रहा है ना, यानी जो लंब डाल दे उसी का केंद्र हो जाएगा लंब केंद्र। हमने ये लंब डाल दिया। अब ये साइड को आधा किया कि नहीं किया, हमसे क्या ही मतलब, हमें तो सिर्फ लंब केंद्र चाहिए था। अब ये साइड को आधा किया कि नहीं किया, हमें क्या मतलब, हमें तो सिर्फ लंब चाहिए था जो हमने लंब डाल दिया। अब ये साइड को आधा किया कि नहीं किया, हमें क्या मतलब, हमें तो सिर्फ लंब चाहिए था। और लंब जहां पे मिलते हैं वो पॉइंट से पॉइंट हो जाएगा, लंब केंद्र हो गया, ये बिल्कुल करेक्ट हो गया। क्या बोलो, समझ में आया कि नहीं आया? लेकिन क्या लंब केंद्र में बस इतनी सी ही बातें हैं क्या? बोलो दादा, क्या इतनी सी ही बातें हैं कि वो लंब केंद्र हो जाएगा? इसको हम लोग किससे डिनोट करते हैं? ओ से डिनोट करते हैं, जो कि आर्थो सेंटर हो गया। जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है, क्या जो पेपर में आएगा ए बी और सी। मैंने कहा यार ये ओ जो है ये आर्थो सेंटर है, तो जरा एक चीज ये बताओ, अगर ये वाला एंगल आपके पास 60 दे रखा है ना, तो ये कितना होगा? या 60 ना देके अगर मैं थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेटेड करता हूं आपके लिए, मैंने कहा ये वाला एंगल अगर आपके पास 70 दे रखा है ना, तो ये कितना होगा? याद रखिएगा ये कितना होगा, ये कितना होगा भाई, कमेंट करो किसी बच्चों को पता हो तो। बहुत बढ़िया, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। मैंने कहा कि अगर ये 70 दे रखा है तो ये नीचे वाला कितना देगा, एंगल बीओसी कितना देगा, और ये है क्या, ओ मतलब हो गया आर्थो सेंटर, आर्थो सेंटर बोले तो लंब केंद्र हो गया। बहुत बढ़िया, बहुत जबरदस्त भैया। ये कितना हो जाएगा सबको पता होना चाहिए, आपका कितना हो जाएगा, सात एक सौ दस हो जाएगा, एक सौ दस। अब बहुत इंपॉर्टेंट बात जो समझना है, अगर हम लंब केंद्र की बात करते हैं और अगर हमारे पास ये लंब केंद्र है और ये ऊपर वाला थीटा दे रखा है तो ये कितना होगा, एक सौ अस्सी माइनस थीटा हो जाएगा। खत्म हो गया क्वेश्चन। समझ में आया? ये लंब केंद्र होता है, लंब केंद्र के कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और लंब केंद्र से क्वेश्चन भी बहुत पूछे जाते हैं, जबरदस्त तरीके से क्वेश्चन यहाँ पे आते हैं आपके। ठीक, अच्छा ठीक है। अब हम राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में बात कर रहे थे, जरा इतना पहले नोट कर लो आप लोग, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। बाकी सब बताओ भाई क्या हाल है, दिवाली की चल रहे हैं कामनाएँ सभी के, हाँ पक्का? चलो हाँ, क्लासेस जो है तेरह चौदह पंद्रह सोलह ये चार दिन बंद रहेंगी, लेकिन इसमें आपको कुछ ना कुछ वीडियोस की रिकॉर्डिंग मिलती रहेगी या फिर मैं ही आपको कुछ ना कुछ रिकॉर्डिंग दिया करूंगा, कुछ ना कुछ बातें करेंगे, ये करेंगे वो करेंगे, बहुत सारी चीज़ें आप सभी को यहाँ पे समझ में आएंगी, बहुत सारी चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट मिलेंगी, है ना। तो आपके लिए हम वो चीज़ें करके देंगे, आप उसको बिल्कुल ही परेशान ना होना, वो ज़बरदस्त चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। ये क्या होता है वो क्या होता है, या कोई छोटा सा कॉन्सेप्ट उठा लिया तो ये क्या होता है, कोई ये कॉन्सेप्ट उठा लिया, कोई वो कॉन्सेप्ट उठा लिया, ये सब चीज़ें हम आपसे बात करेंगे। ठीक, चलो विक्रांत क्या हाल है भाई, चलो अजीत क्या हाल है, चलो ओके बताओ भाई। अब आते हैं इसमें किस पे, समकोण त्रिभुज में। यार समकोण त्रिभुज में भी तो लंब होगा कहीं ना कहीं। ये मानो हमने समकोण त्रिभुज खींचा, हमने डाला ये साइड, ये इस पे लंब हो गया, ये साइड ये इस पे लंब हो गया, तो लंब केंद्र क्या होता है, यही इसका जो होता है ना 90 वाला, जहां 90 बनता है वही लंब केंद्र होता है। ये बात समझना कि समकोण त्रिभुज में जहां 90 बनता है वही लंब केंद्र होता है। बस यही एक बात आपको पता करनी थी जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा जैसे मान लो मैंने यहाँ पे किया ए, ये मैंने किया बी, ये मैंने किया सी, मैंने इस पे ये लंब डाल दिया, ठीक, ये मानो डी पे लंब डाला। ये बात इंपॉर्टेंट है, सबको पता होना चाहिए क्या कि जो बीडी होता है ना वो ए बी गुणे ए सी, ए बी गुणे बी सी बाई ए सी होता है। ठीक, क्या जो बीडी होता है ना वो क्या होता है, ये बीडी चाहिए इतना गुणे इतना बाई इतना, तो ए बी गुणे B C by A C, note कर लीजिए क्या जो बीडी है वो। क्लियर गाइज? चलो I think सबको समझ में आ रहा है। हाँ भाई बताइए सत्यम क्या हाल चाल है, सब बढ़िया है? बिल्कुल ध्यान देना है, बिल्कुल आप जो बात कहेंगे हर बात का ध्यान दे रहे हैं, सब कुछ I think आपको समझ में आ गया होगा। चलो भाई अब हम अगले चीज़ पे आते हैं, कॉन्ग्रुएंसी पे और सिमिलरिटी पे। क्लियर? इरेज करें इतना, ठीक है। आप सबको आपको इन सबकी चीज़ की पीडीएफ मिल जाएगा। अगला हेडिंग डालिए क्या, कॉन्ग्रुएंसी एंड सिमिलरिटी, यानी कि सर्वांग समता एंड समरूपता। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत महत्वपूर्ण है और यहाँ से अब पेपर में बहुत क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि सर्वांग समता क्या होता है, समरूपता क्या होता है। पेपर में बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हम समझते हैं इस बात को क्या क्या होता है। देखो भाई, सर्वांग समता एंड समरूपता। समरूपता में आपको देखने से लग रहा है कि समरूप होना मतलब एक मान लो कि मेरा हाथ हो गया और एक खली का हाथ हो गया, भाई दोनों के हाथों में पांच उंगलियां, लेकिन मेरा हाथ छोटा, खली का हाथ बड़ा, देखने में एक समान, तो वो समरूप हो गए। और मेरे अगर मैं बात करूंगा मेरे दोनों हाथों की, ये दोनों के हाथ क्या है, सर्वांग सम है। देखो सारी उंगलियां बराबर, सब कुछ बराबर इसमें। तो वही चीज होता है सर्वांग समता में और वही चीज होता है समरूपता में। अगर मैं बोलूं कि हमारे पास ये एक ट्रायंगल है, ये एक ट्रायंगल है, दोनों सर्वांग सम है, आप कहोगे सर जी बिल्कुल सही बात है। मैंने कहा ये एक ट्रायंगल है, एक ये भी ट्रायंगल है, दोनों समरूप है, बिल्कुल सही बात है, है ना। हो सकता है सभी के एंगल बराबर हो बीच में, हो सकता है सारे साइडों बराबर हो, मतलब सारे साइडों की लंबाइयां बराबर हो। दूसरी बड़ी बात है, इसमें साइड्स या एंगल इक्वल होने चाहिए, हूबहू होने चाहिए, मतलब जैसे है एकदम वैसे होना चाहिए, हूबहू कुछ चेंज नहीं होना चाहिए, एकदम कंप्लीट इक्वल होने चाहिए। और इसमें इनका रेशियो बराबर होना चाहिए। क्या रेशियो इक्वल होना चाहिए? मतलब अगर ये दो चार छः के अनुपात में है, तो अगर ये आपके पास चार आठ और बारह के अनुपात में है तो दोनों समरूप हो गए। क्यों समरूप हो गए? क्योंकि यहाँ पे ये रेशियो में बराबर है। किसमें? रेशियो में बराबर। ये बात को याद रखना। क्लियर गाइस? चलो अब मैं समझता हूं क्या रूल है सर्वांग समता का और क्या रूल है समरूपता का। नोट कर ली इतनी बात, फिर सर्वांग समता और समरूपता के हम रूल यहाँ पे पढ़ते हैं और चीजें समझते हैं। चलो आते हैं, मैं इसी में नोट करा दूं ना। चलो आते हैं। पहला रूल डबल एस, मतलब एंगल एंगल साइड, मतलब कोण बराबर हो दो और एक भुजा बराबर हो, सिंपल सी बराबर है भाई। ये दोनों कोण बराबर हो गए, आप कहोगे सर जी तब दो कोण बराबर हो तीसरा बराबर होगा ही होगा, और भुजा भी सब बराबर हो जाएगी तो दोनों समरूप हो गए, सॉरी दोनों सर्वांगसम हो गए। दूसरी बात, तीनों के तीनों साइड ही एकदम बराबर हो, साइड तीनों के तीनों बराबर, तो क्या तीनों के तीनों जो एंगल्स होंगे वो खुद ही अपने आप बराबर हो जाएंगे कि नहीं हो जाएंगे? कुछ नहीं करना रहेगा, सब कुछ हो जाएगा, एकदम अपने आप बराबर हो जाएगा। क्लियर है, समझ में आ रहा है कि नहीं? तीनों के तीनों क्या एकदम एंगल तीनों के तीनों एकदम बराबर ही हो जाए तो अपने आप ही वो बराबर हो जाएंगे, कुछ करना ही नहीं पड़ेगा। इतनी बात सबको समझ में आई गई होगी। हाँ आराम से कर लोगे इतना, कोई दिक्कत इतने में नहीं। या तो हमारे पास ये बराबर हो जाए, ये तो हमारे पास ये बराबर हो जाए, दोनों में कोई दिक्कत नहीं है। अब अगली बात पे आते हैं, दो साइड बराबर हो और तीसरा एंगल बराबर हो। देखो भैया दो साइड या तो बराबर कर लो या तो हम तीसरा एंगल बराबर कर लें, ठीक, इतनी बात भी हो गई। अच्छा चौथा, या तो राइट एंगल बनना हो और साथ ही साथ आर एच एस राइट एंगल बनना हो और हाइपोटेन्यूज और साइड बराबर हो, राइट एंगल एक बनना हो, एक हाइपोटेन्यूज बराबर हो और एक साइड बराबर हो, तीसरा साइड अपने आप बराबर हो गया। ये सर्वांगसमता के चार फॉर्मूले होते हैं। आपको वैसे भी इनका कोई यूज नहीं होता, आप ये चीजें ऐसे ही समझ जाते हो कि हाँ यार सर्वांगसम है कि नहीं है और चीजें हैं कि नहीं है। चलो अब आते हैं समरूपता पे। समरूपता में चार क्या क्या चीजें होती हैं वो समझते हैं। ठीक, सर्वांगसमता तो समझ लिया, समरूपता समझते हैं कि समरूपता क्या होता है, समरूपता के बारे में थोड़ी चीज समझते हैं। पहला ट्रिपल ए। अब कहोगे सर जी तीनों एंगल बराबर हो गए तब तो वो सर्वांगसम हो जाएगी। मैंने कहा तीनों एंगल नहीं बराबर होने चाहिए। देखो आ जाओ जरा सा, ये भी 20 है, ये 60 है और ये 100 है, मान लेते हैं। तो क्या यहां पे नहीं हो सकता क्या ये 20, ये 60, 100? बिल्कुल हो सकता है यार। कोई भी ट्रायंगल 180 से ज्यादा तो हो नहीं सकता, और अगर ट्रायंगल 180 से ज्यादा नहीं हो सकता तो साइडें तो कुछ भी हो सकती है, सीधी सी बात है, कुछ भी हो सकते हैं एंगल्स। तो क्या तीनों एंगल्स बराबर होने के बावजूद ये समरूप होगा कि नहीं होगा, बताओ भाई। अगर तीनों एंगल्स बराबर हैं तो क्या ये समरूप होगा कि नहीं होगा? दूसरी बात आते हैं एस ए एस, मतलब कि दो साइड और एक एंगल का रेशियो बराबर होना चाहिए, ना कि एकदम इक्वल इक्वल नहीं होने चाहिए। दो साइड और एक एंगल का रेशियो बराबर होना चाहिए। नोट करिएगा, दो ये रेशियो होने चाहिए बराबर, ऐसे नहीं कि सिर्फ ऐसे ही हो गए, या फिर तीनों के तीनों साइड का रेशियो बराबर हो जाए। जैसे यहाँ देखो रेशियो बराबर है, जैसे दो बटे चार करो बराबर है चार बटे आठ करो बराबर है छः बटे बारह करो, रेशियो बराबर है कि नहीं बराबर है, सब one by two one by two one by two है। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? तो भैया ये भी काम कर सकते हो, सिंपल सी बात है, सबको समझ में आ गई। ठीक, इतनी बात है, इतना बात आपको पता होना चाहिए तो आपके लिए मामला बिल्कुल आसानी से क्लियर हो जाएगा। नोट हो गया भाई सभी का इतनी बात। चलो तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक था जो आपने सर्वांगसमता, मैं इस पे जब क्वेश्चंस कराऊंगा ना तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि यार सर्वांगसमता क्या होता है, समरूपता क्या होता है, ये क्या होता है, वो क्या होता है, ये सब मैं आपको करा दूंगा। ठीक है, इस पे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो कराने लायक है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो बताने लायक है और बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पे समझ में आ जाएंगे। ठीक, अच्छा जो आपको रिकॉर्डेड मिलेंगे वो थोड़े कम ही देर के मिलेंगे, है ना, क्योंकि इसमें आपसे कोई बातें तो होती नहीं। ऐसे कभी क्या क्या होता है, बच्चों की कोई क्वेरी आ जाती है तो बच्चों से बात होने लगती है, उसमें टाइम उसमें लाइव में चाहता है। रिकॉर्डेड में आपको कम देर की रिकॉर्ड मिलेगी, ज़्यादा ज्ञान मिल जाएगा उसमें। ठीक है, चलो नेक्स्ट पे आते हैं। अब आते हैं, जैसे मान लो दो ट्रायंगल, if to triangle जो है आर सिमिलर, अगर मान लो दो ट्रायंगल सिमिलर, लास्ट टॉपिक है, दो ट्रायंगल सिमिलर हो, यानी कि दो ट्रायंगल अगर मान लो समरूप है, ठीक, एक ट्रायंगल मैंने मान लो एबीसी मान लिया, एक ट्रायंगल मान लो मैंने पी क्यू आर मान लिया। यार ये दोनों सिमिलर है, बहुत आसान सा टॉपिक है, बहुत बढ़िया सा टॉपिक है। मान लो कि दो ट्रायंगल अगर हमारे पास सिमिलर हैं तो होता क्या है, बिल्कुल आसानी से समझिएगा। इसका जो पेरीमीटर है, पेरीमीटर ऑफ यानी कि परिमाप, परिमाप लिखेगा हिंदी वाले बच्चे, perimeter of ABC divide by यानी ratio perimeter of P Q R, ये जो बराबर होगा वो होगा A B upon P Q is equal to B C upon Q R is equal to A C upon P R is equal to इसका एल्टीट्यूड, ये एल्टीट्यूड मतलब लिखा मतलब कि लंबवत ऊंचाई, ये लंबवत ऊंचाई, एल्टीट्यूड मतलब क्या हो गया, लंबवत ऊंचाई, मीडियन, पहले वाले का मीडियन, पहले वाले का अंतर त्रिज्या और बहिर्त्रिज्या, ये सब बराबर होंगे। सबका रेशियो क्या होगा, बराबर होते हैं। कब, अगर दो त्रिभुज हमारे पास समरूप है, दो त्रिभुज अगर हमारे पास समरूप है तो सबका जो होगा वो रेशियो क्या हो जाएगा यहाँ पे, बिल्कुल बराबर हो जाएगा। क्लियर। अच्छा, अगर मैं यहीं पे एरिया कर देता हूं, देखो पेरीमीटर सिंगल डायमेंशन होता है, एरिया डबल डायमेंशन होता है, टू डायमेंशन होता है, ठीक है। अगर मैं यहीं पे कर देता हूं एरिया, क्या, एरिया ऑफ एबीसी त्रिभुज डिवाइड बाय एरिया ऑफ त्रिभुज P Q R is equal to, ये यही स्क्वायर हो जाएगा, A B square divide by P Q square, B C square divide by Q R square और A C square divide by P R square, altitude of पहला स्क्वायर डिवाइड बाय एल्टीट्यूड ऑफ दूसरा स्क्वायर, सब स्क्वायर हो जाएंगे बस, और कुछ नहीं, क्योंकि ये टू डायमेंशन होता है ना तो ये स्क्वायर में आ जाएगा, है ना। क्या होता है, ये टू डायमेंशन होता है ना तो क्या हो जाएगा, ये स्क्वायर में हो जाएगा। टू डायमेंशन होता है ना तो ये क्या हो जाएगा, स्क्वायर में हो जाएगा। क्लियर, नोट कर लीजिए। ये बात थी इंपॉर्टेंट जो सभी को समझनी बहुत ज़रूरी थी, ये सब बहुत पूछे जाते हैं पेपर्स में। अब इनका यूज क्या होता है, इनका यूज होता है जो हमारे पेपर्स के लिए काम आता है, हमारे पेपर्स में जो समझ में आएगा वो इनका यूज हो जाएगा। ठीक, मैं आपको ये पूरा कंप्लीट इसका यूज क्या है, क्या तरीके होते हैं, कैसे कर पाते हैं, वो सब मैं आपको बता दूंगा। ठीक है गाइज, नोट करिए सबके सब ज़्यादा जल्दी से। बहुत बढ़िया, चलो बहुत अच्छा। ठीक, तो आज के लिए बस इतना ही है ना। दिवाली की छुट्टियां मनाइए सबके सब, और आपको इसी तरीके से वीडियोज मिलती रहेंगी। मिलते हैं हम लोग सीधे अपनी कल की क्लास में, एक और ज़बरदस्त क्लास होगी कल की, शाम को आपको मिलेंगे या सुबह मिलेंगे, जब भी टाइम होगा आपके लिए मिलेंगे। और आपके लिए कई सारे प्रैक्टिस सेट टेलीग्राम चैनल्स पे अपलोड होते हैं, तो टेलीग्राम चैनल्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिला हुआ है, जाके जुड़िए, जाके डाउनलोड करिए। तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट और टेक केयर। जितना हो पाए उतना एंजॉय करिए। Thank you so much.